तो आप लोग कैसे है आज हम जो मॉर्फोलोजी का बहुत तिक इन्पोर्टेन सा टॉपिक जो प्लेटेक्टोनिक के साथ रिलेटेड है वो दोनों सब्दे है एक होता है होस्पोट और दूसरा मैंटल प्लियूम क्या है होस्पोट क्या है मैंटल प्लियूम प्लेटेक्टोनिक के साथ एक ऐसे रिलेटेड है और मैंटल प्लियूम और होस्पोट में क्या डिफरेंट है वो मैं इस वीडियो में बताऊंगा तो सबसे पहले आप जान लो कि जो क्या होता है होस्पोट दरवसल जो होस्पोट है वो दो सब्दे से बना है एक तो होता है होट एक होता है स्पोर्ट होट मतलब होता है गरम या टेम्परेचर मतलब स्पोर्ट मतलब होता है स्थान वा एरिया मतलब ओ एरिया जिस एरिया की टेम्परेचर ज्यादा हो उस एरिया को हो स्पोर्ट कहते है अब प्रश्ण उर् और या कौन सा एरिया है किया पिथवी की ऊपर या पिथवी की नीचे तो इसका एंसर होगा पिथवी की नीचे तो अब एक प्रशन और भी उड़ता है पिथवी के कितना नीचे है होगा तो आप जानते हैं कि जो आर्थ की तीनों लेयर है एक होता है क्रश्ट सबसे उपर उसके बाद मैंटल जो बीच में है उसके बाद कोर जो सबसे नीचे है तो ए जो हॉस्पोट उस थान जिस थान की टेमपरेचर अपने आसपास की टेमपरेचर से ज़्यादा है उस स्थान को होस्पोट कहते है एह होस्पोट एस्थोनुस्पियर में भी हो सकता है एस्थोनुस्पियर क्या है जो क्रस्ट है और मैंटल की बीच का जो लेयर है उसको एस्थोनुस्पियर कहते है और एस्थोनुस्पियर मतलब जो मैंटल की ऊपर है क्रस्ट और मैंटल की ब की टेम्परेचर बहुत ज्यादा हो अब प्रश्णूरत है एक टेम्परेचर क्यों ज्यादा है दरसल आप इस चित्र में देख सकते हैं आप इसको समझें कि यह होता है इसके उपर एक क्रस्ट है और मैंटल है तो मैंटल में कुछ ऐसे स्थान है जिस स्थान पर जो रेडियोक्टिव एलिमेंट है उसकी कॉंसेंटेशन उसका जो मात्रा है वो बहुत जादा है मतलब जो रेडियोक्टिप एलिमेंट है मैंटल की कुछ थानू पर बहुत जादा है कुछ थानू पर बहुत कम है मतलब ए समान रूप से सब जगा नहीं मिलते मतलब मैंटल में तो मैंटल में कुछ थान ऐसे है जिस थान पर जो रेडियोक्टिव एलिमेंट क्या है रेडियोक्टिव एलिमेंट बहुत ही हीट जेनरेट करता है तो जो रेडियोक्टिव एलिमेंट है वो बहुत ही हीट जेनरेट करता है आप मालो जो मैंटर की मैंगमा है अब समझो इस थान की रेडियोक्टिव एलिमेंट बहुत जादा होगा क्योंकि अगर हीट जादा होगा तो टेमपरचर जादा होगा अगर इस स्थान की मैगमा जो है ओ और भी गरम हो जाएगा अगर गरम होगा तो उसका वॉल्यूम भी बर जाएगा अपने जो फिजिक्स में सीखा है कि जो भी ऑबजेट है अगर उसका टेमपरच घटेगा तो उसका वॉल्यूम भी घटेगा तो अगर मैगमा की टेमपरचर ज्यादा हो जाए तो वह बहुत ही वॉल्यूम में बर जाएगा और उपर की तरफ जाएगा तो उस उपर मुखी प्रबाहों को उपर मुखी गती को कहते है प्लूम तो होस्पोट क्या है होस्पोट होता है मैंटल में कुछ ऐसे स्थान है जिस स्थानों की पर रिडियोक्टिव एलिमेंट के कारण रिडियोक्टिव एलिमेंट के कारण उस थान की टेमपरचर बहुत बर जाते हैं उस थान को कहते हैं होस्पोट और होस्पोट अगर हो जाए होस्पोट के कारण होते हैं मैंटल प्लिम मतलब होता है कि जो मैगमा की उपर मुखी इस प्रभाहों के जो मैगमा उपर जा रहा ह इस प्रभाह को क visualize criticize स्थन उस्पियर में अगर ऐसे छोजाए तो इस थान पर वी मेंसे मेंसे हो सकता है अगर मैंटल्ल्पियू मतलब जो मैंगा है उपार जा रहा है कंवेक्षेयर करिंट की तरह अगर उपार जा raha हाहा है तो क्रस्ट की जो क्रस्ट है उसको धक्का देगा तो मैं बताऊंगा की जो कैसे जो स्था अगर अब देखलो मैंने बताया होस्पोट क्या है होस्पोट वो स्थान होता है मैंटल में जिस स्थान पर रेडियोक्टिव इलिमेंट बहुत ज्यादा होता है उस रेडियोक्टिव इलिमेंट के कारण उसका टेमपरेचर बहुत ज्यादा हो जाता है उस थान को कहते है होस spot जो Continental और Oceanic Cross के नीचे होता है मैंटल में होता है एस्तोरुच अबभी होता है ऑफ 1971 में जी मारगन ने बताया था तो सबसे पहले आप जालनो जो प्लियूम या मैंटल प्लियूम होने की सबसे पहले होना चाये होच्प precे अगर होगा तो मैंटलव होगा मैंटल प्लूम नहीं होगा तो अगर होजब्झ नहीं प्लूम तो अब हम बताएंगे किस तरीके से जो आज bit 21 आज करश्ट की नीचे 21 ऐसा स्थान है है जिस स्थान की नीचे 21 मैंटल प्लियूम या हॉसपोट है तो 8 की क्रस्ट की नीचे 21 ऐसे स्थाने जब पर हॉसपोट है मतलब 21 क्रस्ट की नीचे हॉसपोट है आप जान लीजिए अब मैं बताऊंगा दरसल जो वॉल्केनिक इरप्षन के साथ जो हॉसपोट कैसी रिलेट तो अगर दो प्लेट आपस में ऐसे अपने साथ स्थेस टू फेस ऐसे आए तो एक जो भारी प्लेट है वह हलका प्लेट की अंदर घुश जाएगा और भारी जो प्लेट है वह मैंटल एस्थोनूस पर की हाई टेंपरचर बज़ए से गलने की वज़ए से जो मैगमा है अगर आपको एक प्रशन दिया कि जो प्लेट की अंदर क्यों वॉल्केनिक इरप्शन होता है तो इसको आप इस होस्पोट की जरिये से वैखा कर सकते है आप मालो कि जो कोई भी प्लेट की मतलब इस थान को माल लो इस थान की निचे होस्पोट है उससे उपर उटने वाला प्लियूम अगर प्लियूम इस प्लेट की इस जगा पर उपर नीच से ऐसे धक्का दे तो इस थान ऐसे टूट जाएगा यह जो प्लेट है कॉंटने टूट जाएगा और इस तूटने की वज़ए से इस थान से मैगमा उपा जाएगा और इरप्ट होगा और धीरे धीरे ऐ यह बनते है प्लेट की अंदर। और दुसरा एक होता है जो divergent प्लेट dudeg Als मार्जिन पर होता है जो हमको दिखाए नहीं देता क्यों दिखाए नहीं देता ए में सागर है सागर की नीचे जो ओशनिक क्रस्ट है या ओशन की फ्लोर है तो एक प्लेट है जो डाइवर्जेंट मतलब एप्रेट इधाच जा रहा है तो इसके बीच में जो स्थान है इस हॉस्पोट से उठने वाली मैगमा इसथान से उठकर इसने मीट ओशनिक रिज बनाते है या यह अपर एक जो फॉल्केनिक चह बनाता है मतलब फीचली रिउपशन होता है जो हमको दिखाई नहीं अब प्रशन उठता है जो फिचली ऐपशन है मने बताया फिचली ईप्शन और संदर इराप्शन में क्या डिफ हो तो इसको कुछ इरप्शन और कोई Central point से कर हो तो इसको कहते हैं Central eruption मतलब ऐसे कून बनाकर तो इसको कहते है इरफटान तो आप समझ लिए किसे होसपोट की जरिये से सेंटर एरफशन होता है प्रेट के अंदर और इसके हैं ऐसे ही में बनते हैं वह आप देख लो दरसल यह बहुत ही इंपोर्टेंट है चेन आइसलेंड कैसे बनते है हॉस्पोट की जरिये से कि आप जानते हैं कि जो प्लेट है और मूफ करता है प्लेट की मूफमेंट की कारण है कन्वेक्शनल करेंट आप समझो सबसे पहले यह पर हॉस्पोट में एकी स्थान पर रहता है हॉस्पोट की स्थान चेंज नहीं होता है हॉस्पोट एकी स्थान पर रहता है प्लेट हो मूफमेंट करता है प्लेट आइसे मूफमेंट करता है आप मालो हॉस्पोट इधर है इधर से प्लीम उठ रहा कि बीच में ऐसे मालो यह पानी है तो ऐसे आइसलेंड बनाएगा यह पानी है तो प्लेट ऐसे मूफ कर रहा है यह जो वॉलकन हो है कुछ दिन बाद इधा चलाएगा कि इधर से और इरॉप्ट नहीं होगा क्योंकि जो मेगमा यह अपन नहीं है यह कुछ दिन बाद इधा चलाएगा यह भी इरॉप्ट नहीं होगा तो इधर फिर से यह बनाए जाएगा तो इधर जो वॉलकन होगा ओएड्ट हो और एक्टीव होगा इसके बाद इधर यह भी इधर जाएगा और एक बनेगा इधर जाएगा तो एक लंबा process चाहिए इसके जरी से एक chain की तरह जो होता है इसको chain volcanic traffic होता है जो hot spot की जरीए से आपको इसको explain करना चाहिए और मैंने पूरा डिटेल में बतायागा अगर आपका ए वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आपका कोई भी सवाल हो मेरे इस वीडियो के जरीए से आप मेरे कॉमें सेक्सर में कर सकते है और मेरा जो प्रिवियस वीडियो है आप उसको देखिएगा और अपने दोस्तों के भी शेयर करेंगा ठांक्यू